सो गाई जाज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आगर आप Facebook यूज करते हैं और आपने अपने Facebook पर two-factor authentication जो है security उसको enable करके रखा हुआ था और आप जो है उसको फिर disable कर देते हैं किसी reason से और फिर आप अपने अगाउंट को log out भी कर देते हैं then कुछ time बात फिर आप login करने कर ट्राय करते हैं अपने Facebook अकाउंट को तो फिर से आपको यहाँ पर login करते ही यह देखने को मिलता है keep your account safe enable two factor authentication आपको यहाँ पर बोलता है कि आप अपने two factor authentication लगा लीजी अपने account पर आप उसको enable करने के लिए enable पर click भी कर देते हैं enable two factor authentication पर पट यहाँ पर enable नहीं हो पाता है और आप जो है अपने account को use भी नहीं कर पाते हैं ना ही आप जो है enable कर पाते हैं two factor authentication को तो ऐसे में आपको क्या करना होगा जिससे आप इसको enable भी कर पाए और use भी कर पाए अपने account को इसके लिए आपको तो simple steps को follow करना होगा सबसे पहला काम आपको आना होगा play store पर प्लेश्टोर में आने के बाद यहां पर आपको facebook को search करना है facebook को open करने के पाद यहां पर नीचे आपको देखने को भी लगा app support इस पर आपको click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे यहां पर चार option आजाएंगे email का option आ रहा है second number पर इस पर click करना है click करने के बाद अब यहां पर आपको एक report submit करनी होगी वो report क्या है वो जान लीजिए आपको यहां पर देखने को मिलती है report तो आपको बता देता हूं आपको क्या लिखना है आपको लिखना है dear facebook team I am a user of facebook and I am facing a problem when I am removed two factor authentication from my account then I was not able to log in facebook it show a error keep your account safe and also I can't turn on two factor authentication please fix this problem as soon as possible thank you यहां पर आपको अपना phone number लिखना है और my facebook account यहां पर आपना facebook account लिखतर यहां पर इसको अपर की तरफ प्लिक करके send कर देना है यह काम firstly आपको करना होगा दैन उसके बाद आपको क्या करना है अगर यह काम आपका नहीं बनता है तो उसके बाद आपको एक और काम कर लेना है तो उसके लिए आपको क्या करना है अपने instagram को open करना है instagram को open करने के बाद profile पर क्लिक कर लेना है profile पर क्लिक करने के बाद उपर three lines देखने को मिल रही है इस पर क्लिक करिए देन उसके बाद setting and prices इस पर click करिए अब यहाँ पर सबसे उपर account center देखने को मिल रहा है इस पर click कर लेना है यहाँ पर आपको password and security देखने को मिल रहा है तो आपको यहाँ पर click करना होगा देख सकते हैं password and security पर और उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा option two factor authentication का इस पर click करना है अब यहाँ पर आपको अपना facebook account है उसको select कर लिना है देख सकते हैं सबसे उपर ही मेरे को facebook account देखने को मिल गया है यहाँ पर मैं इस पर click कर लेता हूँ click करने के बाद यहाँ से आप जो है अपने account पर two factor authentication लगा सकते हैं यहाँ से और easily आप जो है अपने account को use कर सकते हैं बस आपको आज की वीडियो में यही बताना था अगर आपको फिर भी two factor authentication जो security उसको लगाने में प्रावलम आती है मुझे comment box में बताईएगा मैं उसके लिए कोई और solution आपके लिए लेकर आऊँगा मिलते हैं एक्स वीडियो में टेलमाटे के लव यू